आप कहते हैं कि भक्ती जीवन जीने का सबसे सुन्दर तरीका है, लेकिन आप ये भी कहते हैं कि प्रकृती खुद को आसानी से प्रकट नहीं करती। क्या का आपने प्रकृती? एक महिला की रूप में अगर आप एक महिला हैं, तो भक्ती काफी है अगर आप एक बैंकर हैं तो हमें जी तोड़ने और जान तोड़ने वाली साधना की जरूरत है मैं चाहता हूँ कि आप ये बात समझ ले कि आध्यात्मिक प्रक्रिया आपके लिए कितनी कठिन होगी ये आप खुदी तय करते हैं प्रक्रिती नहीं ये आपके गुरू नहीं प्रक्रिती या अस्तित्व या स्रिष्टा और आपके गुरू कोशिश कर रहे हैं आपके लिए इसे जितना हो सके उतना आसान, उतना सरल और उतना तेज बनाने की क्योंकि अगर आप ज्यादा समय लेंगे तो ये आपके जीवन के बरबाद होने का सवाल नहीं है ये मेरे जीवन के बरबाद होने का सवाल है अगर आप लक्ष तक नहीं पहुंचे तो सवाल आपके फेल होने का नहीं है, सवाल मेरे फेल होने का है आप तो जानते हैं कि मुझे हारना अच्छा नहीं लगता क्या आप देख सकते हैं? मुझे हारना अच्छा नहीं लगता आपको देखना चाहिए कि मैं किस तरह सड़क पर गाड़ी चलाता हूँ मुझे हारना अच्छा नहीं लगता अगर आप यहां एक महीला के रूप में हैं तो यह काफी आसान है लेकिन आप बहुत सी दूसरी चीजें भी हैं विदेशी बैंकों को हैंडल करना मुश्किल होता है क्योंकि छुपीवी शर्ते होती है हर समझाते में एक छुपीवी शर्त होती है वो इतने चोटे शब्दों में लिखी होती है कि उन्हें पढ़ने में पूरी जिंदगी निकल जाती है तो ज्यादतर लोग उन्हें पड़े भी नहीं उस पर साइन कर देते हैं तो सारी छिपीवी शर्ते मिटा दीजे यहां सिर्फ एक महिला के रूप में रहिए यह बहुत आसान है अगर आप यहां सिर्फ एक पुरुष या सिर्फ एक महिला के रूप में है तो बस इतने की जरूरत है इसके लिए इतनी सारी बातों की और बक्वास की जरूरत नहीं है अगर मैं बस ऐसा करूँ तो आप वहां पहुँच जाएंगे तो भक्ती बुद्धी का एक अलग आयाम है जो दुर्भागे से आज की दुनिया ने खो दिया है अब वो छोटा लड़का जो वाइलिन बजा रहा है वो बस सोला साल का है वो अपने पिता की तरह जीनियस बनने से ज्यादा दूर नहीं है वो लगभग वहां तक पहुँच गया है काफी कम समय में वो लड़का उस तरह तक पहुँच जाएगा ऐसा ट्रेनिंग की वज़े से नहीं हुआ है ऐसा सरल भक्ती की वज़े से हुआ है आपने देखा वो कैसे बैठता है देखे किस तरह वो अपने पिता के पास धेर सारे प्रेम और भक्ती के साथ बैठता है आप उसके आँखों में देखिए वो कितने प्रेम और भक्ती से अपने पिता की ओर देखता है उस भाव में सीखने की प्रक्रिया एक बिल्कुल दूसरे तरीके से हो जाती है एक आंदर प्रदेश में एक बहुत ही उम्दा संथ हुए आंदर प्रदेश में ऐसा कोई घर नहीं है जिसमें इस संथ के बारे में कम से कम एक छोटी सी किताब न हो वैसे उनका नाम तो कुछ और था लेकिन लोग उन्हें वेमन्ना बुलाते थे तो उनका नाम वेमन्ना है वो अपने गुरू के साथ थे और वो थोड़े बुद्धू से थे वो एक बुद्धू साथी है वो इतने अनाड़ी हैं कि उन्हें कोई भी बात समझ नहीं आती मेरे पास ऐसे बहुत से लोग हैं और वो बढ़िया काम कर रहे हैं वो कुछ भी कर सकते हैं होश्यार लोग जिन लोगों को लगता है कि वो बहुत होश्यार और स्मार्ट हैं इशा में वो लोग उलच जाते हैं अनाड़ी लोग बढ़िया काम कर रहे हैं किसी और को लग सकता है कि वो कुछ भी नहीं है लेकिन उसके किये कामों के नतीजे को देखे वो अद्भुत हैं तो ये एक अनाड़ी है गाम के सारे लोग उनका मजाग उड़ाते थे लिकिन गुरुजी को उस पर दया आती थी क्योंकि वो औरों के तरह स्मार्ट नहीं था एक दिन गुरुजी को किसी बहुत जरूरी कारेक्रम में जाना था तो वो नदी पर नहाने के लिए गए इस लड़के को अपने कपड़े देते हुए उन्होंने कहा इन कपड़ों को हाथ में पकड़ कर खड़े रहो इन्हें नीचे मत रखना क्योंकि जमीन गीली है और कपड़े गंदे हो जाएंगे इन्हें नीचे मत रखना बस इन्हें हाथ में पकड़े रहो तो गुरुजी नदी में डुपकी लगाने और नहाने के लिए चले गए और जब वो बाहर आए लड़के ने कपड़े जमीन पर रख दिये थे कपड़ों पर मिट्टी लग गई थी उसने इसलिए उन्हें नीचे रखा क्योंकि जब गुरुजी ने उसकी और देखा उसे लगा कि उन्हें कुछ चाहिए और वो कपड़े नीचे रख गुरुजी की और भागा वो बहुत सरल है एक बार में एक ही चीज, वो दो चीजें नहीं संबाल सकता ये दो चीजें थी, कपड़े और गुरुजी दो ने उसे मुश्किल में डाल दिया गुरुजी ने ये देखा अभी उन्हें कहीं जाना है उनके कपड़े गंदे हो गएं और उन्होंने उसे कई बार कहा भी था इसे नीचे मत रखना इसे नीचे मत रखना और उसने नीचे रख दिये तो गुरुजी ने उसे एक चौक दी और कहा तुम बिल्कुल बुद्धु हो तुम और कुछ नहीं कर सकते यहां बैठो और बस राम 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 लिखो इस पत्थर पर इससे ज्यादा तुम कुछ नहीं कर सकते बस इतना करो शायद तुम पर कृपा बरस जाए बस यहां बैठो और राम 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 लिखो उसी जगा पर बार बार लिखते रहो लड़के को इतनी शरम आई उसे इतना दुख हुआ क्योंकि गुरुजी उससे निराश हो गए उन्होंने उसे कितनी बार बताया लेकिन फिर भी वो समझ नहीं पाता तो उसने लिखना शुरू किया गुरुजी जल्दी में वहां से चले गए पूरा दिन किसी कारेक्रम में हिस्सा लेने के बाद गुरुजी शाम को वापस लोटे और उन्होंने सबसे पहले पूछा वो लड़का का है क्योंकि उसके साथ सक्ती से बात करने के कारण उन्हें बुरा लग रहा था लड़का आश्रम में नहीं था अरे मैंने उसे राम लिखने को कहा था और उसके बाद कोई निर्देश नहीं दिया शायद वो वहीं हो और वो वहाँ गए लड़का अभी भी राम लिख रहा था चौक बहुत पहले खत्म हो चुकी थी उसकी पहली उंगली और अंगूठा भी यहां तक घिस चुके थे और वो फिर भी लिखे जा रहा था राम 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 गुरुजी ने उसे उठा कर गले लगा लिया और ये लड़का मुझे नहीं पता कि कितनी कोई जानकार आदमी बता सकता है उन्होंने सैक्डों अद्भुत कविताएं लिखी और आज भी कुछ सौ सालों के बाद ऐसा कोई तेलगु भाशी घर नहीं होगा जहाँ वेमन्ना की कविताओं की कोई किताब न हो लग-भग हर घर में वो होगी जिस किसी को भी पन्णा लिखना आता है उनके घर में वो होगी ही और लगभग हर कोई इन कविताओं को जानता है उन्होंने अद्भुत कविताओं लिखी सिर्फ अपनी भक्ती के माध्यम से तो भक्ती ऐसा कर सकती है क्योंकि भक्ती बुद्धी का एक दूसरा आयाम है भक्ती ऐसी बुद्धी है कि आपको समझ आ जाता है कि आपसे कहीं बड़ी एक बुद्धी भी मौजूद है और आपने अपनी छोटी सी बुद्धी को किनारे रखना सीख लिया है वही भक्ती है भक्ती का मतलब हर दिन पूजा करना ये ये वो करना नहीं है भक्ती का अर्थ ये है कि आपका जीवन से जुड़ाव इतना गहरा है कि आप खुद भी माइने नहीं रखते जो काम आप कर रहे हैं आप उससे इतनी गहराई से जुड़े हुए हैं कि अब ये माइने नहीं रखता कि आप क्या हैं तब आप एक भक्त है भक्ति का मतलब है आप खुद से खाली हैं वही भक्ति है